आपने कभी ना कभी biosphere reserve, wildlife sanctuary और National park के बारे में तो सुना ही होगा। अक्सर आपके मन में कंफ्यूजन होता होगा कि इन तीनों में क्या अंतर होता है। ये वीडियो देखने के बाद आपके मन में इन तीनों के बारे में जो भी कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगा। आज हम Baba ka Gurukul में इसी टॉपिक पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ यह बता दें कि wildlife sanctuary, national park और Biosphere reserve biodiversity के कंजर्वेशन यानी संरक्षण के लिए बनाए जाते हैं। Biodiversity का संरक्षण दो प्रकार से किया जाता है। पहला इन सीटू कंजर्वेशन, दूसरा एक्स सीटू कंजर्वेशन। अगर हम इन सीटू कंजर्वेशन को आसान भाषा में समझें तो इसका मतलब होता है कि स्पीसीज को उन्हीं के घर में यानी उनके नेचुरल हैबिटेट में संरक्षित करना। और ये तीनों यानी Biosphere reserve, National park और wildlife sanctuary in situ conservation के अंतर्गत आते हैं। हमारा मेन फोकस इसी पर होगा। लेकिन यहाँ पर हम आपको एक्स सीटू का मतलब बता दें कि स्पीसीज को उसके नेचुरल हैबिटेट से बाहर निकाल के उनके नेचुरल हैबिटेट जैसा आर्टिफिशियल हैबिटेट बनाकर संरक्षित किया जाता है। यहाँ पर अगर आप इन शब्दों को ध्यान से देखें तो इसका मतलब आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। इनका मतलब होता है अंदर और एक्स का मतलब होता है बाहर। तो आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं, इन सीटू और एक्स सीटू। इनका मतलब होता है अंदर यानी नेचुरल हैबिटेट में, और एक्स का मतलब होता है बाहर यानी बाहर इन्वायरमेंट मतलब आर्टिफिशियल हैबिटेट में उन्हें संरक्षित करना। ये आपको इसे याद रखने का आसान तरीका हो सकता है। एक्स सीटू कंजर्वेशन के अंतर्गत जूलॉजिकल पार्क और बॉटेनिकल गार्डन आते हैं। जूलॉजिकल पार्क को हम आम बोलचाल की भाषा में जू यानी चिड़ियाघर के नाम से जानते हैं, जो कि लगभग हर बड़े शहर में होता है। आपने कभी ना कभी तो देखा ही होगा, जहां पर जानवरों और पक्षियों को संरक्षित किया जाता है। वहीं पर बॉटेनिकल गार्डन में पेड़ पौधों को संरक्षित किया जाता है। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है कि हमारा main focus biosphere reserve, national park और Wildlife sanctuary पर होगा, तो हम इन तीनों के बारे में अंतर जान लेते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। National park क्या होता है?
National park wildlife के बेटरमेंट के लिए स्ट्रिक्टली reserve होता है, जहां ह्यूमन एक्टिविटी जैसे फॉरेस्ट्री, ग्रेजिंग यानी चराई, जैसे कि आपने गांव में कभी देखा होगा जब हम एनिमल्स को लेकर जाते हैं बाहर और वो घास चरते हैं, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ग्रेजिंग बोलते हैं, ठीक है। और कल्टीवेशन यानी खेती की अनुमति नहीं होती है। हम आपको यहाँ फिर से बता दें कि National park में फॉरेस्ट्री, ग्रेजिंग और कल्टीवेशन की अनुमति नहीं होती है। जैसे Jim Corbett national park, Kanha national park, Bandipur national park आदि। अब हम Wildlife sanctuary के बारे में जान लेते हैं। Wildlife sanctuary सिर्फ वाइल्ड एनिमल और प्लांट स्पीसीज के कंजर्वेशन के लिए reserve होता है। इसमें कुछ हद तक ह्यूमन एक्टिविटी की अनुमति होती है, जैसे सूखी लकड़ियां इकट्ठा करना, कुछ फल फूल और पत्तियां इकट्ठा करना और प्राइवेट ऑनरशिप राइट भी मिल सकता है। तो हम आपको फिर से बता दें यहाँ पे कि यहाँ पे कुछ ह्यूमन एक्टिविटी क्या होती है, अनुमित होती है। अब हम देखेंगे Biosphere reserve. Biosphere reserve जमीन और समुद्र तट के पर्यावरण की प्रमुख क्षेत्र होता है, जो कि तीन भागों में बटा होता है। यहाँ पे जमीन का मल्टीपल यूज अलाउड होता है। हम इसे कुछ इस तरह से समझ सकते हैं। ये सर्कल एक जमीन का टुकड़ा है जिसे हम Biosphere reserve मान लेते हैं। इसका सबसे अंदरूनी भाग जिसे कोर कहते हैं, इसमें ह्यूमन एक्टिविटी बिल्कुल भी अलाउड नहीं होती है। हम आपको एक बार फिर से बता दे रहे हैं कि जो ये कोर वाला पार्ट होता है उसमें ह्यूमन एक्टिविटी बिल्कुल भी अलाउड नहीं होती है। ये बीच का भाग बफर जोन कहलाता है, जिसमें कुछ हद तक ह्यूमन एक्टिविटी अनुमित होती है, जैसे कि साइंटिफिक रिसर्च। इसके सबसे बाहरी भाग को ट्रांजिशन जोन कहते हैं, जिसमें ह्यूमन और इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया जा सकता है, लेकिन ध्यान रहे वह सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए होना चाहिए। अगर हम आपको एक सेंटेंस में बताएं तो National park में ह्यूमन एक्टिविटी स्ट्रिक्टली अलाउड नहीं होती है। Wildlife sanctuary में थोड़ा ढील दे दिया जाता है और जो Biosphere reserve होता है इसमें दोनों कंडीशन का मिश्रण होता है।
अब हम Biosphere reserve, National park और Wildlife sanctuary के ऑब्जेक्टिव्स को जानेंगे। इनका ऑब्जेक्टिव होता है नेचुरल हैबिटेट को प्रोटेक्ट करना, स्पीसीज के नंबर को प्रोटेक्टेड एरिया में मेंटेन रखना, वाइल्ड लाइफ का संरक्षण लेजिस्लेशन के द्वारा करना, वाइल्ड लाइफ पर रिसर्च करना, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के लिए लोगों को एजुकेट करना। हम यहाँ आपको यह बता दें कि इंडिया के जियोग्राफिकल एरिया का लगभग 5% प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क के अंतर्गत आता है, जिसमें कि लगभग 100 से अधिक National park हैं और 550 से अधिक Wildlife sanctuary हैं और 18 Biosphere reserve हैं। 18 Biosphere reserve में से 12 यूनेस्को यानी United Nation Educational Scientific and Cultural Organization के अंतर्गत World Network of Biosphere Reserve में आते हैं। अब हम एक एक करके इन बारह के नाम आपको बता दे रहे हैं जो कि इस लिस्ट में हैं। पहला नंदा देवी Biosphere reserve जो कि उत्तराखंड में है। दूसरा नीलगिरी Biosphere reserve, ये केरला, कर्नाटका और तमिलनाडु स्टेट में फैला हुआ है। तीसरा कंचनजंगा जो कि सिक्किम स्टेट में है, जिसको 2018 में रिकॉग्निशन मिला है। चौथा अगस्त मलई जो कि केरला और तमिलनाडु में फैला हुआ है, जिसे 2016 में यूनेस्को में रिकॉग्नाइज किया गया। पांचवा गल्फ ऑफ मन्नार इंडिया का एकमात्र मैराइन Biosphere reserve है जो कि तमिलनाडु कोस्ट पर इंडियन ओशन में है। छठवां पन्ना जो कि एमपी में है, इसे 2020 में यूनेस्को की man and biosphere reserve programme में रिकॉग्नाइज किया गया। सतवां सुंदरबन जो कि वेस्ट बंगाल में है। नौवां पचमढ़ी जो कि मध्य प्रदेश में है। दसवां ग्रेटर निकोबार जो कि अंडमान और निकोबार आइलैंड पर है। ग्यारहवां नोकरेक जो कि मेघालय में है और बारहवां अमरकंटक जो कि एमपी और छत्तीसगढ़ में फैला हुआ है। बचे हुए छह यूनेस्को के अंतर्गत नहीं आते हैं।
तो आपका ये वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ। हमें उम्मीद है कि आपको इन तीनों टॉपिक्स के बारे में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी मिल गई होगी। अगर हमारी ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारा आपसे ये अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मित्रों को भी शेयर करें, जिससे कि उनको भी फायदा हो सके। आप सभी का हमारे वीडियो में बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।